नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे की देफसोनोन 6 टाबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है, देफसोनोन 6 टाबलेट को कैसे लेना चाहिए, और देफसोनोन टाबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और देफसोनोन टाबलेट को लेते समय क्या क्या सावधानिया रखनी चाहिए, और यह भी डिस्कस करेंगे की देफसोनोन टाबलेट की वज़े से होन देफसोनोन टाबलेट एक स्टेरोइड दवा है। देफसोनोन टाबलेट का उप्योग किया जाता है। देफसोनोन टाबलेट को भी लेने की सलाँ दे सकता है। देफसोनोन टाबलेट शरीर के इम्यून सिस्टम को कमजोर करती है। जिसकी वजह से हमारे शरीर का इम्यून सिस्टम ट्रांस्प्लांट किये गए ओर्गन को रिजेक्ट नहीं कर पाता है और ट्रांस्प्लांट किया गया नया ओर्गन आसानी से काम कर पाता है Depsolon Tablet शरीर में inflammation यानी सूजन को कम करती है इसलिए इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी conditions है जिनमें आपका Dr. Depsolon Tablet को लेने की सलाह दे सकता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे की Depsolon Tablet की वज़े से क्या side effects हो सकते हैं अगर आप Depsolon Tablet का सेवन लंबे समय तक या ज्यादा dose में करते हैं तो Depsolon Tablet की वज़े से side effects होने का जोखिम भी अधिक हो जाता है अगर आपका डॉक्तर आपको Depsolon Tablet को केवल एक या दो सब्ताह के लिए Depsolon Tablet को लेने की सलाह देता है तो side effects होने का जोखिम भी कम ही होता है Depsolon Tablet की वज़े से उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना, सिर्दर्ध होना, पेट में बेचैनी होना, घबराहट होना और स्वभाव चिडचिड़ा हो सकता है वर डिप्रेशन भी हो सकता है इसके अलावा Depsolon Tablet की वज़े से चक्कर आना, शरीर में ठकान होना, भूप का बढ़ना, वजन का बढ़ना वन नींद ना आने की समस्या भी हो सकती है कुछ व्यक्तियों में Depsolon Tablet की वज़े से हाथों व पैरों में सूर्जन भी हो सकती है, और मासपेशियों में दर्द हो सकता है लंबे समय तक Depsolon Tablet को लेने से शरीर की इम्म्यूनिटी कमजोर हो सकती है लंबे समय तक देफसोनोन टैबलेट का सेवन करने की वज़ा से लिवर डैमेज व औस्टियोपोरोसिस हो सकता है औस्टियोपोरोसिस एक हड्डियों का रोग है जिसमें शरीर की हड्डियां बहुत ही कमजोर व अंदर से खोखली हो जाती है और हलके से प्रेशर या गिरने की वज़ा से भी हड्डियों में फ्रैक्चर हो सकता है देफसोनोन टैबलेट की वज़ा से ब्लड शुगर लेवल अधिक हो सकता है और डाइबिटीज होने का जोखिम भी अधिक हो जाता है Depsolon Tablet की वज़े से शरीर की घाव भरने की क्षमता कम हो सकती है और कोई चोट लगने के बाद घाव को भरने में लंबा समय लग सकता है लंबे समय तक Depsolon Tablet का सेवन करने से आखों में कैट्रेक या ग्लुकोमा हो सकता है जिसकी वज़से आखों की देखने की द्रिष्टी कम हो सकती है लंबे समय तक Depsolon Tablet का सेवन करने से शरीर की तवचा पतली हो सकती है और तवचा पतली होने की वज़से तवचा में दरारे पढ़ सकती है, devsonone tablet की वज़ा से blood pressure अधिक हो सकता है, और शरीर में sodium का लेवल अधिक हो सकता है, और potassium का लेवल कम हो सकता है, devsonone tablet की वज़ा से गर्दन, चेहरे, पेट और शरीर के अन्य हिस्सों में असामान्य रूप से fat का जमाफ पो सकता है, जिसकी वज़ा से चहरे, पेट या शरीर के अन्य हिस्सों में सूजन हो सकती है. डेफसोनोन टैबलेट को बच्चों को लंबे समय तक देने से बच्चों की ग्रोथ प्रभावित हो सकती है और बच्चों की ग्रोथ धीमी या कम हो सकती है. Depsolon Tablet की वज़े से शरीव पर बालों की ग्रोथ अधिक हो सकती है और महिलाओं में चहरे पर भी बालों की ग्रोथ अधिक हो सकती है इसके अलावा महिलाओं के मासिक धर्म अनियमित हो सकती है अब हम डिसकस करेंगे की Depsolon Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए TB होने पर, Diabetes होने पर, Viral या Fundal Infection होने पर, Thyroid की बीमारी होने पर, पेट में अलसर होने पर, Kidney या लिवर की कोई गमभीर बीमारी होने पर, औस्कियोपोरोसिस होने पर और मायस्थेनिया ग्रेविस होने पर आधी कंडिशन्स में Depsolon Tablet को बहुत ही सावधानी से दिया जाता है इसलिए इन कंडिशन्स में डॉक्तर की सला के बिना Depsolon Tablet को नहीं लेना चाहिए प्रेग्मेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए Depsolon Tablet का सेवन करना सुरक्षित पर रेक्मेंडेड नहीं है अब हम डिसकस करेंगे कि Depsolon Tablet को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है Depsolon Tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है Depsolon Tablet की डोज उम्रण, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकती है इसलिए डॉक्तर की सला के बिना Depsolon Tablet को लेना शुरू नहीं करना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे कि Depsolon Tablet की वज़े से होने वाले साइड इफेक्स को कैसे कम किया जा सकता है Depsolon Tablet की वज़े से होने वाले साइड इफेक्स को कुछ बातों का विशेश ध्यान रखकर कम किया जा सकता है Depsolon Tablet की वज़े से हड्डिया कमजोर हो सकती है इसलिए हड्डियों को मजबूत बनाये रखने के लिए आपको कैल्शियम से भरपूर खाद्यय पदार्थों जैसे दूद, दही, सोयाबीन वपनीर आदी का सेवन अधिक मात्रा में करना चाहिए या आप कैल्शियम और विटामिन D के सप्लिमेंट्स भी ले सकते हैं इसके अलावा कच्चे फलों सबजियों का सेवन अधिक मात्रा में करना चाहिए और हर रोज एक्सरसाइस करनी चाहिए विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका डेख सोनोन टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं